Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइज, आज के video में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ फियामा पिंक सोप का रिव्यू। यस, इससे पहले मैंने फियामा के दो और वेरिएंट का रिव्यू आपके साथ में शेयर किया हुआ है। ब्लूबेरी वाला फियामा एंड एक था जोजोबा एंड आमंड ऑयल वाला फियामा। तो उन दोनों के ही video आपको मेरे आई बटन में या मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। If in case अगर आप उनको देखना चाहें तो आप उनको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिलेगा, वहाँ से आप उनको देख सकते हो। ऑल्सो मैं एंड स्क्रीन पर भी लगा दूँगी, तो अगर आप चाहें तो आप उसको वॉच कर सकते हैं। एंड मेरी उन दोनों video पे आप लोग ने बहुत सारा प्यार दिया था। तो काफ़ी दिन से मेरे पास में एक रिक्वेस्ट पड़ी हुई थी इस फियामा पिंक सोप के रिव्यू के लिए, बट मैं <laughs> मतलब भूल गई थी या फिर इतने सारे रिव्यूज़ लगे रहते हैं ना कि उतना टाइम नहीं मिल पाया। बट आज मैंने सोचा कि नहीं, आज मुझे तो इसका रिव्यू करना ही करना है। तो यस, आज मैं आ गई हूँ इसका फियामा पिंक सोप का रिव्यू लेकर के। सो गाइज़, अगर आप भी इस सोप के बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो इस video को एंड तक ज़रूर वॉच करना। सो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी पैकेजिंग की बात करते हैं। पैकेजिंग आप देख सकते हो इस तरह के पिंक कार्डबोर्ड बॉक्स में आपको मिलती है। वैसे तो ये फियामा पिंक है, आप शॉप पे लेने जाओगे आपको बोलोगे आपको फियामा पिंक सोप चाहिए तो आपको मिल जाएगा। बट इसका जो नेम है वो मैं आपको बता देती हूँ। यह है Fiama gel bar patchouli and macadamia soft glowing skin, अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ तो यह है इसका नाम। और विद स्किन कंडीशनर्स, ठीक है, इससे आपकी स्किन बहुत सॉफ्ट रहती है एंड आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा कंडीशन करता है और काफ़ी अच्छा है। तो ये है हमारी इसकी आउटर पैकेजिंग। और इनर पैकेजिंग में आपको इस तरह के कुछ, तो इनर पैकेजिंग में आपको कुछ इस तरह से रैपर के साथ में मिल जाता है। पैकेजिंग इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी है, पैकेजिंग इसकी बहुत ज़्यादा क्लासी है, मतलब लगता है कि हाँ आप एक महंगा सोप ट्राई कर रहे हो। प्राइस अगर मैं आपको इसका बताऊँ ना तो इसका प्राइस है फिफ्टी फाइव रुपीज़ और फिफ्टी फाइव रुपीज़ में आपको एक सोप मिलता है। ये आपकी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, मतलब स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करता है, स्किन को ब्राइटन अप करता है अगर आप इसको यूज़ करते हो डेली बेसिस पे तो। और इसकी क्वांटिटी मैं आपको बता दूं तो इसकी जो क्वांटिटी है वो है थ्री हंड्रेड ग्राम्स की। लाइक आप देख सकते हो इतना पतला सा सोप है तो क्वांटिटी इसकी फिफ्टी फाइव रुपीज़ में थ्री हंड्रेड ग्राम है। बट ये जो सोप है इसका साइज़ देख के लग रहा है कि ये मतलब दस से पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं चलेगा। तो अगर आप इसका यूज़ करना चाहते हो ना मंथ में, अगर सिंगल पर्सन यूज़ करते हो ना तो आपके दो सोप तो लग ही जाएंगे। तो उस हिसाब से इसको परचेज़ करना कि अगर आपको यही वाला सोप यूज़ करना है तो अपने लिए सिर्फ दो दो सोप तो ज़रूर आप इसको परचेज़ करना ही करना। और उसके बाद मैं आपको मैं इसका फ्रेगरेंस बताती हूँ। तो फ्रेगरेंस जो है इसकी बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा अच्छी इसकी फ्रेगरेंस है, मतलब बहुत ही ज़्यादा मतलब गर्मी में एक राहत वाली जो फ्रेगरेंस होती है, काफ़ी मतलब रिलैक्सिंग सी जो फ्रेगरेंस होती है, उस तरह की इसकी फ्रेगरेंस है। अब मैं आपको अंदर से सोप को भी दिखा देती हूँ। वैसे तो अभी आपने देख लिया, तो अब मैं आपको सोप को भी दिखा देती हूँ। तो कुछ इस तरह के पिंक कलर में सोप आपको ये मिलेगा। जेल सोप है ये, तो इसलिए ये गलता ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा ही जल्दी गलता है। मतलब आप देख सकते हो इतना पतला सा सोप है, दस पंद्रह दिन से ज़्यादा चलेगा नहीं। और उसमें भी अगर आप इसका ध्यान नहीं दोगे, अगर आप इसको पानी में ऐसे ही छोड़ दोगे ना, तो ये बहुत ज़्यादा गलेगा। तो इस चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है। यूज़ करने के बाद में इसको किसी ड्राई प्लेस पे रखना, जिससे कि ये सोप गले कम। बहुत ही रिफ़्रेशिंग सी इसकी खुशबू है जो कि बहुत अच्छी लगती है। एंड इससे बात करने के बाद में, मतलब इससे शावर लेने के बाद में बहुत ज़्यादा स्किन बहुत ज़्यादा लाइट और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट सी लगती है। तो यस, अगर आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करना चाहते हैं तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। एंड आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको नेक्स्ट किस प्रोडक्ट का रिव्यू चाहिए, मैं ज़रूर आपके लिए उस प्रोडक्ट का रिव्यू शेयर करूँगी। सो गाइज़, आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको मेरा आज का ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड अगर आपको मेरा आज का ये वाला वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना और शेयर भी कर देना फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में, जो लोग भी फियामा का पिंक सोप यूज़ करना चाह रहे थे तो उनके साथ में आप शेयर कर देना। और चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कर देना, जिससे कि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके एंड आप सबसे पहले मेरे चैनल पे आ सकें। तो तब तक के लिए बाय बाय एंड अपना बहुत सारा सा ध्यान रखिएगा।